दोस्तों, केरल में हुए हथनी की हत्या का विरोध अब तक थमा नहीं था कि इसी बीच Himachal Pradesh में एक बड़ा कांड हो गया है। मैं आपको एक ऐसी वीडियो दिखाने जा रहा हूं जिसको देखकर आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे कि किस तरीके से प्रेग्नेंट गाय को खतरनाक तरीके से बम के जरिए उड़ा दिया गया है। इस घटना से साफ होता है कि जिस तरीके से केरल में हथनी को pineapple के अंदर खतरनाक बम डालकर खिलाया गया था, कुछ ऐसा ही Himachal Pradesh में ही हुआ होगा। जी हाँ दोस्तों, प्रेग्नेंट गाय के जबड़े जो हैं चिथड़े चिथड़े हो गए हैं। बताया जा रहा है कि इन्हें घास की लालच देकर उनके मुंह में बम डाल दिया और उसके बाद जैसे ही गाय ने बम को दबाया, उसके बाद उनके मुंह चिथड़े चिथड़े हो गए। आप देखिए कि इंसान का कितना खतरनाक चेहरा सामने आया है। कोई भी सब इंसान इसको लेकर सोच भी नहीं सकता है। अगर वो सोचता है तो उनका दिल दहल जाएगा। लेकिन एक इंसान, जी हाँ, इंसान के शक्ल में हैवान ने एक गाय के गाय को उड़ाने की कोशिश की है। उनके जबड़ों को उड़ा दिया गया है। उन्हें घास की लालच देकर उनके मुंह में बम डाल दिया। आप देखिए कि वो कितना बड़ा दरिंदा है कि किसी जानवर की हत्या करके, किसी जानवर को कष्ट पहुंचाकर वो खुश होता है। इसको लेकर पूरे देश में विरोध प्रदर्शन हो रहा है और लगातार इस बात की गुजारिश की जा रही है सरकार से, इस बात की मांग की जा रही है कि उस आरोपी को जल्द से जल्द गिरफ्तार किया जाए और उन्हें कड़ी से कड़ी सज़ा दी जाए। मैं आपको बता दूं कि केरल में जो हथनी को pineapple के अंदर खतरनाक बम डालकर खिलाया गया था, उस आरोपी को गिरफ्तार कर लिया गया है और लगातार इसको लेकर कई आंदोलन हुए, सोशल मीडिया पर भी लगातार विरोध हुआ, प्रशासन पर दबाव बनाया गया, सरकार भी मजबूर हुई। उसके बाद कहीं जाकर उस इंसान पर कार्रवाई की शुरुआत हुई है। हम आपसे गुजारिश करते हैं कि Himachal Pradesh में जो घटना घटी है उसको भी लेकर आप लोग जोरदार तरीके से आवाज़ बुलंद कीजिए और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि लोगों को पता चल सके कि हमारे देश में इस तरह की घटना घटी है। जिस देश में गाय को माता माना जाता है वहाँ पर गाय को उड़ाने की कोशिश की गई है और इसको लेकर प्रशासन पर दबाव बनाइए, सरकार पर दबाव बनाइए ताकि ऐसे दरिंदे जल्द से जल्द गिरफ्तार हो सके और उनको कड़ी से कड़ी सज़ा मिल सके। दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और इस वीडियो को लाइक भी कीजिए। नमस्कार।